हेलो दोस्तों, मेरा नाम है मुकेश, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Technical Kona में। दोस्तों आज हम Realme 7 और Realme Narzo 20 Pro के बीच में कंपैरिजन करके बताएंगे। दोस्तों अगर Realme 7 की प्राइस की बात करें तो दोस्तों इसका बेस वेरिएंट यानी सिक्स जी बी रैम और sixty four G B internal storage आपको मिल जाता है चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे में। दोस्तों इसका रैम जो मिलता है वो D D R four X का रैम मिल जाता है और स्टोरेज जो मिलती है वो U F S two point one की मिलती है। अब दोस्तों Realme Narzo 20 Pro की प्राइस की बात करें तो ये आता है six G B one twenty eight G B base variant के साथ और इसका प्राइस है सोलह हज़ार नौ सौ निन्यानवे यानी सत्रह हज़ार रुपये। इसका भी रैम आपको मिल जाता है D D R four X RAM मिल जाता है और storage U F S two point one की मिल जाती है। अब दोस्तों Realme 7 के डिस्प्ले की बात करें तो दोस्तों इसमें मिल जाती है सिक्स पॉइंट फाइव इंच की full H D plus display, ninety hertz refresh rate को सपोर्ट करती है और ये Gorilla Glass three plus protected है। अब बात करें Realme Narzo 20 Pro की डिस्प्ले की तो इसमें भी मिल जाता है सिक्स पॉइंट फाइव इंच की full H D plus display, ninety hertz refresh rate को सपोर्ट करती है और इसमें भी Gorilla Glass three plus protected है ये फ़ोन। अब दोस्तों बात करते हैं Realme 7 के कैमरा की, तो कैमरा यहाँ पे मिल जाता है सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का सोनी का I M X six eighty two sensor और एट मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा मिल जाता है और टू मेगापिक्सल का पोर्ट्रेट लेंस मिल जाता है और टू मेगापिक्सल का माइक्रो लेंस मिल जाता है। और यही बात करते हैं Realme Narzo 20 Pro की कैमरा की, तो इसमें मिल जाता है फोर्टी एट मेगापिक्सल का सैमसंग जी एम टू सेंसर और एट मेगापिक्सल का ultra wide camera, two megapixel का पोर्ट्रेट कैमरा, टू मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा। और दोस्तों अब यहाँ पे अगर हम Realme 7 की प्रोसेसर की बात करें तो Realme 7 में प्रोसेसर मिल जाता है MediaTek Helio G ninety five processor और Realme Narzo 20 Pro में भी मिल जाता है MediaTek Helio G ninety five processor. यहाँ पे प्रोसेसर दोनों सेम है। अब बात करते हैं सिक्योरिटी की, तो सिक्योरिटी यहाँ पे मिल जाता है दोनों में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाता है दोनों फ़ोन में, Realme 7 में भी और Realme Narzo 20 Pro में भी। अब यहाँ पे बात करते हैं बैटरी की, तो Realme 7 में बैटरी मिल जाती है फाइव थाउजेंड एम एच की और जो तीस वाट की फास्ट चार्जर को सपोर्ट करती है और इन द बॉक्स भी मिलती है आपको तीस वाट का फास्ट चार्जर। अब यहाँ पे बात करते हैं Realme Narzo 20 Pro के बैटरी के बारे में, तो यहाँ पे आपको मिल जाती है चार हज़ार पाँच सौ एम एच की बैटरी और सिक्सटी फाइव वाट की सुपर डार्ट चार्जर सपोर्ट करती है और ये भी चार्जर इन द बॉक्स आपको मिलेगी। तो दोस्तों यही है दोनों फ़ोन का कंपैरिजन, आप बताएं कैसा है दोनों में, कौन सा फ़ोन बेस्ट है, आप भी comment करें। यहाँ तक, जहाँ तक मुझे लगता है तो Realme 7 बेस्ट है Realme Narzo 20 Pro से। अब दोस्तों आज के लिए इतना ही, आगे कुछ कोई नया अपडेट आता है तो ज़रूर हम यहाँ पे अपडेट करेंगे। तो दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।